नमस्कार दोस्तों, काफी प्रोबेबिलिटी है कि आपके नेक्स्ट exam में एक क्वेश्चन आ सकता है कि रिसेंटली Meghalaya में एक नया स्पीसी फाइंड आउट किया गया है जिसका नाम है रोरिडोमाइसिस फाइलोस्टेसाइडस। तो ये है क्या बेसिकली? तो आपको ध्यान रखना है कि ये हम बात कर रहे हैं glowing mushroom की। जी हाँ, एक ऐसा mushroom जो कि ग्लो करता है आपका। ये भी क्वेश्चन आता है, आ सकता है कि recently glowing mushroom find out किया गया भारत के अंदर, ये कौन से रीजन में पाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये Meghalaya के अंदर फाइंड आउट किया गया। आप यहां पर देख सकते हो, mysterious new bioluminescent mushroom glows in the forest of Meghalaya. तो मैं आपको सब कुछ इसके बारे में बताऊंगा, कैसे ये स्टार्ट हुआ, कितने पाए जाते हैं भारत के अंदर, इसकी पूरी कहानी क्या है, क्यों ये चमकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ लाए आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर यहां पर एक mushroom डॉक्यूमेंटेशन प्रोजेक्ट चल रहा था। ठीक है, mushroom I am sure आपको पता होगा ये फंगाई किंगडम से बिलोंग करता है। देखिएगा जब हम फंगाई की बात करते हैं तो काफी समय तक ये माना जाता था कि ये प्लांट किंगडम में आता है, लेकिन धीरे-धीरे साइंटिस्ट को पता चला कि इसका जो बिहेवियर है वो काफी हद तक एनिमल किंगडम से बिलोंग करता है, लेकिन इसको एक सेपरेट कैटेगरी में, एक सेपरेट किंगडम में डाल दिया गया जिसका नाम है फंगाई किंगडम, और उसी के अंदर ये mushroom वगैरह आते हैं। तो टोटल ये जो पूरा डॉक्यूमेंटेशन किया गया है, पूरा प्रोजेक्ट चलाया गया नॉर्थ ईस्ट के अंदर, 600 वैरायटीज ऑफ फंगाई पाए गए हैं। लेकिन उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कवरी हुई है दोस्तों वो हुआ है आपका bioluminescent mushroom का। बायोल्यूमिनेसेंट का मतलब क्या है? देखिए बायो का अर्थ होता है लाइफ, जब हम बायो कहते हैं लाइफ, ल्यूमिनेसेंट का मतलब होता है कि जो लाइट एमिट करता है, जो रोशनी देता है। तो यहां पर ऐसा लाइफ, तो यहां पर mushroom भी एक तरह का, अ, हम उसको बायो मानते हैं, तो ये चमकता है इसीलिए इसको bioluminescent कह रहे हैं। और इसका जो नाम है इसको ध्यान रखिएगा, रोरिडोमाइसिस फाइलोस्टेसाइडिस, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर वेट अगस्त में, जो पिछला अगस्त गया है जब बारिश होती है स्पेशली Meghalaya के अंदर तो काफी बारिश होती है उस समय, तो Meghalaya का जो पूरा मैप अगर आप देखोगे तो ये कई पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। Meghalaya ध्यान रखिएगा ये भारत के सिर्फ एक राज्य के साथ बॉर्डर शेयर करता है, वो है आपका आसाम, किसी दूसरे राज्य के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है। और यहां पर आप देखेंगे तीन मेन पार्ट्स में इसको बांटा जाता है। एक है आपका गारो जो कि सबसे वेस्ट में आएगा, फिर बीच में है आपका खासी, और फिर सबसे ईस्ट में है इसको कहते हैं जैंतिया हिल्स। गारो, खासी, जैंतिया।
इनफैक्ट गारो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बायोस्फीयर रिजर्व है। गारो में अगर आप देखोगे तो ये जो वेस्ट गारो हिल है, तुरा, ये जो रीजन आप देख रहे हो, यहाँ पर कोयले की खदान वगैरह भी काफी ज्यादा है। इसी के पास आपको यहाँ पर एक बायोस्फीयर रिजर्व मिलेगा। क्या आप मुझे उसका नाम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, किस बायोस्फीयर रिजर्व की हम बात कर रहे हैं वेस्ट गारो हिल्स के अंदर? और यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर mushroom पाया गया है glowing mushroom, सबसे पहले नोटिस किया गया था ईस्ट खासी हिल में। यहाँ पर ये ईस्ट खासी हिल है, यहीं पर आपको जो इसकी कैपिटल है शिलोंग वो भी मिलेगी। यहीं पर यह सबसे पहली बार नोटिस किया गया और सेकेंड टाइम नोटिस किया गया था जो वेस्ट जैंतिया हिल है, ये जो जैंतिया वाला पार्ट है, तो वेस्ट जैंतिया हिल में इसको नोटिस किया गया था। नेक्स्ट यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ये अब शामिल हो चुका है विश्व के 97 known species of bioluminescent fungi. तो जो फंगाई की अगर हम बात करें, उसमें जो bioluminescent होते हैं, जो रात को चमकते हैं, ग्लो करते हैं, वो सिर्फ 97 इन नंबर हैं, बहुत ज्यादा नहीं है। तो उसमें भी ये अब शामिल हो चुका है। तो सबसे पहली बात है कि साइंटिस्ट को पता कैसे चला, क्योंकि आपको समझना है ये इतना आसान नहीं होता है, क्योंकि रात में जब तक आप इसको रिसर्च नहीं करोगे, देखोगे नहीं, तो पता नहीं चलेगा। तो 2018 में क्या हुआ कि आसाम बेस्ड एक एनजीओ है बलीपारा फाउंडेशन, उन्होंने कोलैबोरेट किया चाइनीज एकेडमी ऑफ साइंसेस के साथ और यहां पर एक पूरा प्रोजेक्ट चलाया गया चार राज्यों में। कौन से राज्य हैं? Meghalaya, आसाम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। यहां पर यह पूरा प्रोजेक्ट चलाया गया, फंगाई के बारे में पता लगाने की कोशिश की गई। और यहां पर जो फोटोग्राफर थे उनका यह कहना था कि जहां पर भी हम जाते थे तो जो लोकल्स हैं उनसे हम ये चीज पूछते थे कि क्या किसी प्रकार का bioluminescent mushroom है कि नहीं, क्योंकि उनको ज्यादा पता होता है, वो अच्छे से रहते हैं। तो सरप्राइजिंगली उनको पता चला Meghalaya के अंदर जब ये पूरा चल रहा था प्रोजेक्ट कि उन्होंने लोकल्स ने बताया कि जी हाँ, यहां पर कई सारे जो bioluminescent mushroom है वो पाए जाते हैं। और जब इसके बारे में और क्लोजर देखा गया कि किस तरह का mushroom है, कौन से जीनस से बिलोंग करता है, तो यहां पर पता चला कि ये जो mushroom है ये रोरिडोमाइसिस। तो यहां पर जो मैंने आपको साइंटिफिक नाम बताया था वो इसी तरह से लिखा जाता है। जो नया mushroom पाया गया है मैंने आपको बताया रोरिडोमाइसिस फाइलोस्टेसाइडिस, तो ये नाम इसी से पड़ा है कि जो जीनस है, अब देखिए यहां पर मैंने आपको क्या बताया, किंगडम एनिमिलिया होता है, कई प्रकार के किंगडम, तो ये फंगाई किंगडम से बिलोंग करता है। तो इस तरह करते करते आपका पूरा ऑर्डर चलता है। और यहां पर आप देख सकते हो जो जीनस है, ये जो mushroom दोस्तों बिलोंग करता है ये करता है रोरिडोमाइसिस जीनस से। लेकिन यहां पर रोरिडोमाइसिस के अंदर अगर आप देखोगे कई प्रकार की स्पीसीज पाई जाती हैं। तो ये जो glowing वाला mushroom पाया गया है ये एक नया ही स्पीसीज है, ये एक नया स्पीसीज का दर्जा दिया गया है, क्योंकि इस तरह का पहले जो स्पीसी है वो आपका नहीं पाया गया था। तो यहां पर अब इसका नाम रोरिडोमाइसिस तो समझ में आ गया, इस जीनस से बिलोंग करता है। फाइलोस्टेसाइडिस क्यों रखा गया? क्योंकि ये जो mushroom है दोस्तों वो आपका एक बैम्बू ट्री के ऊपर, ये जो बैम्बू ग्रास है, I am sure आपको पता होगा बैम्बू एक ग्रास का रूप होता है, ग्रास ही कहते हैं। तो यहां पर इस बैम्बू में ये अटैच था, आप देख सकते हो, ये आपको I am sure दिख रहा होगा ऐसे ऐसे यहां तक ये बैम्बू ट्री है और इसमें से ये बेसिकली निकला हुआ है mushroom. तो बैम्बू जो ट्री था उसका बेसिक वो बिलोंग करता था फाइलोस्टेसाइसिस से, तो इसीलिए इसका नाम रोरिडोमाइसिस फाइलोस्टेसाइडस रख दिया गया, ये जो mushroom पाया गया है। आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आता है कि ये bioluminescent fungi क्या होते हैं, क्यों ये ग्लो करते हैं, रीजन क्या है ग्लो करने का। तो जितने भी अगर आप बायोलुमिनेसेंस देखेंगे ऑर्गेनिज्म, तो इनकी एक अलग से प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से ये लाइट एमिट करते हैं। यूजुअली क्या होता है कि ये ज्यादातर ये ओशियन एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं। आपने कोरल रीफ के बारे में सुना होगा, तो आपने मालदीव्स वगैरह में लोग अक्सर घूमने जाते हैं तो वहां पर भी फोटोग्राफी करते हैं, तो रात को ये चमकता है बेसिकली। लेकिन कई सारे जो बायोलुमिनेसेंट ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो आपके टेरेस्टोरियल जमीन पर के एनवायरनमेंट में भी पाए जाते हैं, उसमें से ये भी है। अब किस तरह का लाइट देगा, क्या ये ग्रीन कलर का होगा, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो ये ग्रीन कलर चमक रहा है, तो ये, ये डिपेंड करता है कि केमिकल प्रॉपर्टीज कैसी हैं। तो ये जो प्रेजेंट वाला फंगाई की हम बात कर रहे हैं, ये जो mushroom पाया गया है बेसिकली, इसके अंदर लूसीफेरस जो एंजाइम है वो पाया जाता है और ये यहां पर कैटलाइज होता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, और जिसकी वजह से पूरा केमिकल रिएक्शन होता है। और यहां पर केमिकल रिएक्शन होने की वजह से ये क्या करता है कि एक्सेस एनर्जी रिलीज करता है। कई सारे इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होते हैं इस केमिकल रिएक्शन के बीच में, और जब ये एनर्जी रिलीज करता है इसीलिए बताया जाता है कि ये जो रात में इस तरह से चमकता हुआ दिखता है। और भी कई तरह के फंगाई होते हैं, आप देख सकते हो ये भी आपका चमकता है इस तरह से, तो ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहां पर एक और चीज बताया गया कि हो सकता है कि जो एनवायरनमेंट में आपने देखा होगा हर एक चीज अपने आप में एडजस्ट करती है, तो ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ये जो mushroom है ये अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए किससे, फ्रूगो, फ्रोगी वोरस से, बेसिकली जो फ्रूट ईटिंग एनिमल्स होते हैं कहीं ये mushroom को खा ना जाए, इसके लिए भी हो सकता है कि इन्होंने अपनी प्रॉपर्टी अपना ली है और इसलिए ये चमकते हैं, ग्लो करते हैं। लेकिन क्या ये एडिबल है, क्या इसको खाया जा सकता है ह्यूमन बींग्स के द्वारा? तो जो लोकल्स हैं Meghalaya के अंदर उन्होंने बताया कि उन्होंने इसको कंज्यूम नहीं किया है क्योंकि उनको पता नहीं कि क्या हम इसको खा सकते हैं कि नहीं, और देखने में ये चमकता हुआ सा लगता है, तो ये अभी के लिए इसको कंज्यूम तो नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, उनके द्वारा बताया गया कि हम इसको एज अ टॉर्च लाइट की तरह यूज करते थे, मतलब कि जिस बैम्बू में यहां पर बहुत ज्यादा mushroom लगा हुआ होता था हम इसको तोड़ लेते थे और इसको टॉर्च की तरह यूज करते थे, रात में ये काफी चमकता था, इसलिए ये ऐसा किया जाता है। इसके अलावा यहां पर एक और सवाल आएगा कि क्या भारत में पहली बार इस तरह का mushroom फाउंड किया गया है जो कि चमकता है? ऐसा नहीं है, आपको कई प्रकार के इस तरह से glowing mushroom दिखेंगे, जैसे वेस्टर्न घाट में, ईस्टर्न घाट, केरला, इवन गोवा के अंदर कई सारे हैं। लेकिन अभी तक क्या है, प्रॉपर साइंटिफिक डॉक्यूमेंटेशन इसकी नहीं हुई है, तो ये करने की आवश्यकता है, क्योंकि प्रॉब्लम क्या होता है कि जितने भी रिसर्च होते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी रात में तो जाकर ढूंढेगा नहीं, रात में ढूंढते नहीं है, इसकी वजह से यहां पर जो glowing mushroom है उसके बारे में बहुत ज्यादा पता नहीं लगाया जा सकता। बेसिकली लोकल पीपल होते हैं उन्हीं से पूछकर ज्यादातर हमें पता चलता है।
तो आई होप दोस्तों यहां तक जितनी भी चीजें थी आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में वो मैंने बता दिया। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से इससे बाहर कुछ भी ऐसा सच नहीं आएगा। लेकिन जाने से पहले हम प्लांट्स की बात कर रहे हैं तो क्यों ना दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है जो कि आपका जो बेसिक्स होता है वो क्लियर कर देगा। इन दोनों क्वेश्चन को आप यहां पर सॉल्व करने की कोशिश करिए। मैं दोनों के जो आंसर्स हैं वो अपने इंस्टाग्राम पर डाल दूंगा स्टोरीज के फॉर्म में, आप वहां से ले सकते हो। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर्स ले सकते हैं। मैं यहाँ पर कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.